सीने में मां का नाम, भुजाओं पर लिखा राम, भारत का शिव भक्त बन गया दुनिया की शान। यह शिव भक्त जब कुश्ती लड़ने के लिए WWE की रिंग पर उतरता है तो सामने वाले की लार सूख जाती है। छोटे से गांव को छोड़कर निकला और आज दुनिया जानना चाहती है कि कौन है रिंकू सिंह। रिंकू सिंह को आप देखेंगे तो बाहुबली का सीन आपको याद आ जाएगा, लेकिन ये कोई फिल्म नहीं, भारत के असली शिव भक्त की कहानी है। पिता ने ट्रक चलाकर परिवार को पाला, लेकिन बेटा दुनिया का नया ग्रेट खली बन गया। जब ये बच्चा था लोग हंसते थे, लेकिन आज दुश्मन जब सामने आता है तो रोने लगता है। दुनिया डर रही है कि नया ग्रेट खली आ गया है। ये खली भगवान शिव का पुजारी भी है और शक्तिशाली भी है। जो लोग सपने नहीं देखते हैं उन्हें वीर महान की इस कहानी को जरूर सुननी चाहिए। WWE की रिंग में जब वीर महान उतरते हैं तो लोगों की धड़कनें बढ़ जाती हैं। ब्लैक कपड़े, माथे पर चंदन, लंबी दाढ़ी, लंबे बाल और सीने पर लिखा है मां। माथे पर चंदन और भुजाओं में राम लिखा हुआ है। वीर महान के सामने सलमान और शाहरुख खान भी फेल हो जाते हैं, लेकिन भारत के साधारण से गांव में रहने वाला रिंकू सिंह कैसे वीर महान बन गया, इसकी कहानी आज जान लीजिए। इन्हें दुनिया का अगला खली कहा जा रहा है। उत्तर प्रदेश के संत रविदास नगर के छोटे से कस्बे गोपीगंज में वीर महान पैदा हुए। 6 फीट 4 इंच ऊंचाई और करीब 125 किलो इनका वजन है। पिता ट्रक ड्राइवर थे, इसलिए बचपन गरीबी में गुजरा। रहने के लिए ना तो अच्छा घर था और ना ही जरूरतें पूरी हो पाती थी। एक कमरे के घर में अपने 9 भाई बहनों के साथ पले बढ़े। छोटा सा लड़का गांव में रहकर जब फौलादी बन रहा था तो लोग हंसते थे कि ये क्या कर रहा है, लेकिन अब यही लोग तालियां पीट रहे हैं। वीर महान शुरू से ही खेलों की तरफ बढ़ रहे थे, खासतौर पर क्रिकेट और जेवलिन में दिलचस्पी रखते थे। 2008 की शुरुआत में रॉ सुपरस्टार ने एक भारतीय reality television show million dollar arm में हिस्सा लिया था। यह शो अमेरिकी स्पोर्ट्स एजेंसी जेबी बर्नस्टीन और उसके सहयोगियों ने डिजाइन किया था। इसका उद्देश्य उस खिलाड़ी की खोज करना था जो देश में सबसे तेज और सबसे सटीक बेसबॉल फेंक सके। वीर महान ने इस प्रतियोगिता में शामिल होकर जीत हासिल कर ली। महान द ग्रेट खली के बाद रिंकू सिंह दुनिया की पहली पसंद बनते जा रहे हैं। लोग जानना चाहते हैं कि आखिर यह शिवभक्त कौन है। रिंकू सिंह उर्फ वीर महान के कामयाबी से घर वाले बहुत खुश हैं, लेकिन इनके बारे में कुछ बताने से बचते हैं। इसीलिए हमने आसपास और गांव के कुछ लोगों से जानने की कोशिश की। जब हमने एक नाई की दुकान पर पहुंचकर वीर महान के बारे में बात की तो सैलून का काम करने वाले कल्लू ने बताया कि रिंकू भैया हमारी शान है। रिंकू सिंह ने अपने सपनों को पूरा करने के लिए सालों पहले घर छोड़ दिया था। अब इस शिव भक्त को पूरी दुनिया सलाम करती है। 2009 से लेकर 2016 तक रिंकू ने खूब पैसे कमाया। फिर आया 2018, जब रिंकू सिंह ने बेसबॉल को अलविदा कह दिया और रेसलिंग की दुनिया में हाथ आजमाने के लिए खुद को तैयार करने लगे। यही वह साल था जब डब्ल्यूडब्ल्यूई के साथ करार किया।
यहां रिंकू सिंह ने जिंदर महाल और शैंकी के साथ मिलकर इंडस शेर नाम से अपनी टीम बनाई। 2020 में मेन रोस्टर में पहुंचे। यही वो समय था जब इन्होंने खुद को स्टेज नाम वीर के साथ पेश किया। बाद में इन्होंने इसमें महान जोड़ दिया और वीर महान के नाम से दुनिया जानने लगी। ये शिव भक्त आज भारत की शान बन चुका है। हर तरफ इनकी चर्चा हो रही है, लेकिन इनके बारे में आपका क्या कहना है? आप अपना जवाब comment बॉक्स में देकर बता सकते हैं। NIO TIMES के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।